Hello everyone, welcome to the channel Nitesh Education 27। Friends, मैं इस चैनल पर UGC NET paper first and paper two education and psychology की तैयारी करवाता हूं। साथ ही साथ all over India PhD admissions and all type of teaching vacancies like professor, associate professor, assistant professor, TGT, PGT, साथ ही साथ यूजीसी NTA NET से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स भी आप लोगों को देता रहता हूँ। तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। जैसा कि लास्ट क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे थे GIC previous year question paper solution, तो कुछ क्वेश्चंस हुए थे, बाकी क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर 103 जो है, निम्नलिखित में से कौन अनुसंधान परिकल्पना का स्रोत है, यानी जो रिसर्च हाइपोथेसिस है उसके सोर्सेज क्या क्या हैं। ऑप्शन ए है पूर्व अनुभव, बी है अवलोकन, सी है सांस्कृतिक विरासत, डी है उपरोक्त सभी। यानी कि पास्ट एक्सपीरियंसेस, ऑब्जर्वेशन, सांस्कृतिक विरासत यानी कल्चरल हेरिटेज, या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो सही आंसर है all of the above, option number D इसका जो है सही आंसर होगा। जो कि आपका रिसर्च हाइपोथेसिस बनाई जाती है उसके सोर्सेज देखिए क्या क्या हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आर ओ एल सबसे मेन रिसोर्स है, सोर्स है रिव्यू ऑफ लिटरेचर या रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर, या फिर हम बोलते हैं संबंधित साहित्य की समीक्षा, यानी R O L. Past experience आपके ऑप्शन में दे ही रखा है, ऑब्जर्वेशन दे ही रखा है, कल्चरल हेरिटेज दे ही रखा है, सादृश्यता है, इनसाइट है, इनसाइट होता है, ठीक है, और क्रिएटिव थिंकिंग होती है यानी सृजनात्मकता या सृजनात्मक चिंतन कह लीजिए, और प्रीवियस रिसर्चेस, प्रीवियस रिसर्चेस भी जो हैं अनुसंधान परिकल्पना के स्रोत माने जाते हैं। ऐसे ही कई स्रोत हैं, इनमें से कुछ मैंने डिस्कस किया। साथ ही साथ रिसर्च हाइपोथेसिस क्या होती है उसको भी मैं डिस्कस करना चाहता हूँ यहाँ पर। तो रिसर्च हाइपोथेसिस क्या होती है, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, the research hypothesis is a formal affirmative statement predicting a single research outcome. यानी कि ये एक हंच होता है, ये एक कंजक्चर होता है, ये एक, अ, कह लीजिए स्टेटमेंट होता है या प्रेडिक्शन होता है, या कह लीजिए ये एक टेंटेटिव, टेंटेटिव सॉल्यूशन या एक्सप्लेनेशन होता है। अ, क्या बताता है, a tentative explanation of the relationship between two or more variables, यानी टू और मोर वेरिएबल्स के बीच में जब हम कोई भविष्यवाणी करते हैं उन्हें, उनके रिलेशनशिप के बीच में, आईवी और डीवी के बीच में, तो वो हमारा क्या कहलाता है, वो रिसर्च हाइपोथेसिस कहलाता है, ठीक है। In behavioural science the variables may be abstractions that can not be directly observed, ठीक है। बिहेवियरल साइंस में डायरेक्टली किसी भी चीज़ को ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता है, इसलिए इसे ऑपरेशनली डिफाइन करना पड़ता है, अ, कुछ सैंपल के फॉर्म में, आईवी डीवी के फॉर्म में, फिर हम उसको जो है ऑब्जर्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, किस प्रकार के अनुसंधान में परिकल्पना के निर्माण की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि in which type of research there is no need of hypothesis formation.
ऑप्शन ए है हिस्टोरिकल रिसर्च, ऐतिहासिक अनुसंधान, बी है आपका वर्णनात्मक डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, सी है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च और डी है आपका क्रियात्मक या एक्शन रिसर्च। तो 104 का जो हिस्टोरिकल रिसर्च है ऑप्शन नंबर ए वो इसका सही आंसर होगा। देखिए जो हिस्टोरिकल रिसर्च होता है इसमें हमें हाइपोथेसिस बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बाकी जो डिस्क्रिप्टिव है, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च है और एक्शन रिसर्च है, ये प्रेजेंट सिचुएशन पे डिपेंड होती है, वर्तमान से संबंधित समस्याओं का समाधान इसमें हम लोग करते हैं। लेकिन ऐतिहासिक अनुसंधान में क्या है, हम पास्ट एक्सपीरियंसेस, पास्ट रिसर्चेस को यहाँ पर डिस्कस करते हैं, इसलिए जो है कि इसमें हाइपोथेसिस बनाने की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, अगर हम बात करें ऐतिहासिक ऐतिहासिक अनुसंधान तो ये अतीत की घटनाओं, प्रगतियों तथा अनुभवों का आलोचनात्मक अन्वेषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, प्रयोगात्मक अनुसंधान की आंतरिक वैधता बताती है, यानी कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो होता है उसमें जो इंटरनल वैलिडिटी होती है वो क्या डिफाइन करती है, यानी कि what internal validity का क्या रोल है। ऑप्शन ए है परिणामों की सत्यता, यानी कि जो रिजल्ट है उसकी एक्यूरेसी, उसके फैक्ट्स, या जनरलाइजेशन रिजल्ट का, या आर्टिफिशियलिटी, या फिर मैच्योरिटी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। परिणामों की सत्यता की बात करता है इंटरनल वैलिडिटी, आंतरिक वैधता, कि आईवी का रिलेशनशिप बताता है आईवी का डीवी से, कि आईवी का डीवी से रिलेशनशिप है या नहीं है। अगर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको डिस्कस करना चाहता हूँ क्या होता है इंटरनल वैलिडिटी। तो इंटरनल वैलिडिटी जो है जैसे आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, focus on accuracy and strong research methods, यानी कि ये एक्यूरेसी पर ज़्यादा फोकस करता है, यानी परिणामों की सत्यता पर। Controls extraneous variable, extraneous variables को कंट्रोल करता है। कंक्लूजन और वारंटेड, ठीक है, एलिमिनेट्स अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस, जो अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस है उसको एलिमिनेट करके ऑब्जेक्टिविटी लाता है, एक्यूरेसी लाता है रिजल्ट में। एक्सटर्नल वैलिडिटी क्या होता है, results translate to world at large, यानी कि ये जनरलाइजेशन का काम है। फाइंडिंग्स आर जनरलाइजेशन, ये जनरलाइजेशन का काम करता है। Outcomes apply to practical situations, जो भी आउटकम्स आते हैं उसे हम प्रैक्टिकल सिचुएशन में अप्लाई कर सकते हैं। Results can be translated into another context, results को हम लोग अनदर कंटेक्स्ट में भी ट्रांसलेटेड या डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 106, निम्नलिखित में से किन प्राप्तांकों के ऋणात्मक मान होते हैं, यानी कौन से स्कोर्स हैं जो निगेटिव में भी डिफाइन किए जाते हैं। तो ऑप्शन ए है आपका टी स्कोर, बी है सी स्कोर, सी है जेड स्कोर और डी है एस नाइन। ठीक है, तो अगर इसकी हम सही आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर जो है आपका सी है, जेड स्कोर जो है इसे हम निगेटिव फॉर्म में भी डिफाइन करते हैं। अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं किस तरीके से हम इसको डिस्कस, किस तरीके से हम शो करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो देखिए जो जेड स्कोर है, जेड स्कोर का जो फार्मूला है आपका इस एक्स माइनस म्यू, म्यू यानी मीन अपॉन सिग्मा, सिग्मा जो है स्टैंडर्ड डेविएशन है। साथ ही साथ टी स्कोर का जो फार्मूला होता है fifty plus ten Z. Please इसको ध्यान से देखिएगा और नोट कर लीजिएगा क्योंकि मोस्ट एक्सपेक्टेड चांसेस हैं ये डायरेक्ट फार्मूले आपसे ये सारे पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो टी स्कोर का जो फार्मूला होता है फिफ्टी प्लस टेन जेड होता है। एच स्कोर या हल स्कोर जिसे हम कहते हैं वो उसका फार्मूला जो होता है fifty plus fourteen into Z, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टी स्कोर को हम सी के फॉर्म में भी अगर जो टी और सी के बीच का रिलेशनशिप है उसमें लिखना चाहें तो टी स्कोर का जो फार्मूला होता है T equal to five C plus twenty five. फिर एस टेन स्कोर की बात करें या एस टेन स्कोर की बात करें तो five point five plus two Z होता है और एस टेन नाइन स्कोर की बात करें तो फाइव प्लस टू जेड होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछा था कि किसमें जो है ऋणात्मक मान होते हैं यानी निगेटिव वैल्यू होती है। अब इसको मैं इस चार्ट के थ्रू आपको दिखाऊंगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए जो जेड स्कोर है, जेड स्कोर में जो वैल्यू है मीन पोजीशन से आगे की ओर जब बढ़ेंगे तो यहाँ देखिए क्या लिखा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा plus one plus two plus three plus four और मीन पोजीशन से जब बैकवर्ड जाएंगे तो minus one minus two minus three minus four. तो जेड स्कोर में जो है निगेटिव वैल्यू आपको दिख रही है। बाकी के ध्यान से देखिए जितने भी स्कोर हैं, टी स्कोर है, सी ई ई बी स्कोर है, डेविएशन आई क्यू स्कोर है या फिर एस टेन नाइन है या परसेंटाइल, इन चारों पांचों स्कोर में जो है कहीं पे भी आपको निगेटिव वैल्यूज़ नहीं दिख रही है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी है जो आपका जेड स्कोर, जेड स्कोर में जो है ऋणात्मक वैल्यू या निगेटिव स्कोर्स पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है 107, निम्नलिखित में से कौन भावनात्मक क्षेत्र के शैक्षिक उद्देश्य से संबंधित यही नहीं है? यानी जो अफेक्टिव डोमेन होता है उससे कौन सा जो है रिलेटेड नहीं है? आग्रहण, ठीक है, अनु आग्रहण के बाद आपका है अनुक्रिया यानी रिस्पॉन्स, सी है व्यवस्थापन और डी है प्रत्यक्षीकरण, प्रत्यक्षीकरण यानी परसेप्शन। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रत्यक्षीकरण जो आपका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी इसका जो है सही आंसर है। यानी कि जो अफेक्टिव डोमेन है उस उसको हम लोग आग्रहण, प्रतिक्रिया, अनुमुक्षण, संगठन और स्वाभाविकरण में जो है हम लोगों ने इसको बांट रखा है, कैटेगराइज किया गया है, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। जो ऑब्जेक्टिव लेवल है, अगर हम कॉग्निटिव डोमेन की बात करें तो evaluation, synthesis, analysis, application, comprehension और नॉलेज, ये छः स्तर हैं इसके। और इसके जो एक्शन वर्ब है ये आपकी स्क्रीन पर दे रखा है, ठीक है। अब आगे अगर हम बात करें अफेक्टिव डोमेन जो कि क्वेश्चन में पूछा गया है, भावनात्मक क्षेत्र, उसके लिए देखिए कैरेक्टराइजेशन है, कैरेक्टराइजेशन है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन है, वही व्यवस्थापन जो कि ऑप्शन में दे रखा था, वैल्यूइंग है, रिस्पॉन्डिंग है, रिसीविंग है, और इसमें ये सारी चीज़ें जो हैं कि कंसिस्ट हैं ये एक्शन वर्ब। सो इसी में से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो जिसमें से ये पूछा गया था कि भावनात्मक क्षेत्र के शैक्षिक उद्देश्य से संबंधित नहीं है, तो देखिए कहीं पर भी इसमें परसेप्शन नहीं है, प्रत्यक्षण कहीं पर भी नहीं है। अगर हम साइकोमोटर डोमेन की बात करें तो साइकोमोटर डोमेन में देखिए क्या आता है, organisation, adaptation, complex overt response mechanism, guided response set और परसेप्शन। तो ये जो परसेप्शन है ये साइकोमोटर डोमेन का जो आपका साइकोमोटर डोमेन है उसका ऑब्जेक्टिव लेवल है। तो ये ऑप्शन यही वाला सही नहीं है, ऑप्शन नंबर जो डी है वो सही नहीं है, वो अफेक्टिव डोमेन में नहीं आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किस वैधता के प्रकार प्रतिपादन क्रॉनबैक द्वारा सही किया गया है? यानी कि क्रॉनबैक ने विच टाइप ऑफ वैलिडिटी को डिफाइन किया है, यानी कि सिंपल सा क्या है, क्रॉनबैक ने कौन सी वैलिडिटी को डिफाइन किया है। तो इसमें क्या है आपका, देखिए विषयगत सब्जेक्टिव वैलिडिटी है ना, सेकंड ऑप्शन है आपका समवर्ती कॉन्करेंट, सी है रूप वैधता और डी है पूर्व कथनात्मक। तो इसका जो आंसर है आयोग ने इस पर स्टार मार्क बना रखा है, क्यों थोड़ा सा संशय में है ये क्वेश्चन, क्यों, लेकिन इसको मैं लेकिन आपसे डिस्कस करता हूँ कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, देखिए यहाँ पर टाइप्स ऑफ वैलिडिटी सारी दे रखी हुई है। तो टाइप्स ऑफ वैलिडिटी की बात करें तो चार तरीके की, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, फिर कंटेंट वैलिडिटी, ठीक, यानी कि टेस्ट यूज स्टैंडर्ड कंपैरिजन, फिर internal validity, test use ad hoc researcher assessed, और चौथी है प्रेडिक्टिव वैलिडिटी। तो यहाँ पर जो कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी होती है वो भी दो टाइप की है, जिसमें पहला है कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट टेस्ट यूज यानी क्रॉनबैक्स अल्फा टेस्ट यहाँ पर अप्लाई करते हैं, और सेकंड है इसका डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट जिसमें हम लोग कैंडाल्स, कैंडाल्स टॉ भी यूज़ करते हैं। और क्वेश्चन में जो आपका पूछा है क्रॉनबैक्स अल्फा, क्रॉनबैक्स ने जो है आपका कौन सी वैलिडिटी को डिफाइन किया है, तो इसमें जो है कन्वर्जेंट है और ऑप्शन में आपके जो है कहीं पर भी कन्वर्जेंट नहीं शो कर रहा है, इसलिए चारों ऑप्शंस जो हैं थोड़े से संदेहास्पद स्थिति में है, इसलिए आयोग ने इसमें कोई भी आंसर सही नहीं माना था, ठीक है। लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो मैंने आपको बता दिया है, convergent test use Cronbach's alpha, ठीक है। कन्वर्जेंट वैलिडिटी जो है उसके लिए यूज होता है, उस पर्पज़ के लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ज्ञान मीमांसा का अर्थ है। अब ज्ञान मीमांसा की अगर हम बात करें तो देखिए, अगर हम फिलोसफी की बात करें तो इसमें तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले ऑप्शन देख लेते हैं। ज्ञान मीमांसा को हम लोग एपिस्टेमोलॉजी कहते हैं, ठीक है, एपिस्टेमोलॉजी, ज्ञान मीमांसा को हम लोग क्या कहते हैं, एपिस्टेमोलॉजी। ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, हो सकता है स्पेलिंग मिस्टेक हो जाए। तो एपिस्टेमोलॉजी क्या डिफाइन करता है, बेसिकली एपिस्टेमोलॉजी के बारे में पूछा गया है, यानी स्टेम सेल्स पे रिसर्च जो होती है वो स्टेमोलॉजी है, एपिस्टेमोलॉजी है, या ज्ञान की प्रकृति का अध्ययन यानी कि स्टडी ऑफ द नॉलेज, या फिर वैल्यूज़ ऑफ द नॉलेज, या फिर संसार की प्रकृति का अध्ययन। तो एपिस्टेमोलॉजी किसका अध्ययन करता है, सिंपल सा ये क्वेश्चन पूछा गया है। और इसका जो सही आंसर है वो मैं बताना चाहता हूँ, ये नॉलेज ऑफ द साइंस है, ज्ञान की प्रकृति का अध्ययन। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। अब एपिस्टेमोलॉजी की बात करें तो होता क्या है, ज्ञान मीमांसा क्या होती है, तो एपिस्टेमोलॉजी जो है आपकी ज्ञान मीमांसा, इसमें लॉजी का मतलब होता है विज्ञान, और एपिस्टिम का मतलब होता है ज्ञान। तो ज्ञान का विज्ञान जो है यानी साइंस ऑफ नॉलेज, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एपिस्टेमोलॉजी। इसके अंतर्गत हम लोग क्या करते हैं, जो इस विषय के अंतर्गत जो है मानव बुद्धि है यानी कि इंटेलेक्चुअल है, नॉलेज है, ज्ञान प्राप्त करने के साधन क्या हैं, विधियाँ क्या हैं, सीमाएँ क्या हैं, ट्रुथ क्या है, फॉल्स क्या है, प्रामाणिकता क्या है, भ्रम आदि की खोज इसमें आती है। इसको भी देखिए कई विषयों में बांटा गया है, जैसे ज्ञान मीमांसा के भी कई पार्ट हैं, जैसे रेशनलिज्म है, बुद्धिवाद है, एम्पेरिसिज्म है, आलोचनावाद है। और रेशनलिज्म की बात करें, रेशनलिज्म के प्रवर्तक डेकार्टे को माना जाता है। साथ ही साथ एम्पेरिसिज्म की बात करें तो जॉन लॉक को माना जाता है, यानी अनुभववाद का जो जनक है जॉन लॉक को माना जाता है। और आलोचनावाद का जो जनक है कांट, जो क्रिटिकल थिंकिंग के बारे में मैं बात कर रहा था, उसे कांट ने जो है प्रतिपादित किया था। इस तरीके से ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। ज्ञान की प्रकृति का हम अध्ययन किसमें करते हैं, ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लिस्ट दे रखी है, लिस्ट वन और लिस्ट टू, इसको मैच करना है। ये नॉमिनल स्केल है, ये ऑर्डिनल स्केल है, नॉमिनल स्केल है, ये ऑर्डिनल स्केल है, ऑप्शन सी इंटरवल स्केल है, ऑप्शन डी जो है रेशियो स्केल है। अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि किस किस स्केल में हम लोग कौन सी स्टेटिस्टिक्स यूज़ करते हैं। ये ऑप्शन जबलिंग करके दिए हुए हैं, जिसमें आपका जियोमेट्रिकल जियोमेट्रिकल मीन दे रखा है, ठीक है, जियोमेट्रिकल मीन दे रखा है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है ऑप्शन बी यानी कि आवृत्ति distribution, option C C third है आपका मध्यांक मान यानी मीडियन और रैंक ऑर्डर, कोटि अंतर सह संबंध कोरिलेशन, और फिर है माध्य मीन है, स्टैंडर्ड डेविएशन है और कोरिलेशन है। तो इसको मैच करना है, सिंपल सा क्वेश्चन है और काफ़ी बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है पहले वो मैं आपको डिस्कस कर दूँ। Option number C, option number C जो है इसका सही आंसर होगा। यानी कि अगर हम बात करें जो नॉमिनल स्केल है वो आवृत्ति फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को शो करता है। बी थ्री यानी कि जो आपका ऑर्डिनल स्केल है उसमें मध्यांक मांग और कोटि अंतर सह संबंध आता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका माध्य मानक स्टैंडर्ड डेविएशन और सहसंबंध आता है, और डी जो है ज्योमेट्रिकल मीन को शो करता है। अब इसको हम अगर डिटेल में बात करना चाहें तो आपकी स्क्रीन पर देखिए है नॉमिनल स्केल क्या है, प्रॉपर्टी डिस्क्रीट ऑर्डरलेस, डिस्क्रीट होता है ऑर्डरलेस होता है। और अगर हम बात करें यहाँ पर क्या यूज़ करते हैं तो फ्रीक्वेंसी, परसेंटेज और मोड, है ना, यानी कि नॉमिनल लेवल के लिए जो स्टैटिस्टिक्स है फ्रीक्वेंसी है, परसेंटेज है या मोड है, तीन चीज़ें हैं। ऑर्डिनल लेवल के लिए हम लोग frequencies, mode, median, percentile use करते हैं। इंटरवल लेवल के लिए frequency, mode, median, mean, standard deviation, और रेशियो जो टॉप लेवल का होता है मीन स्टैंडर्ड डेविएशन यहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर था। बाकी ये भी इसी तरीके से mode count frequency nominal level में यूज़ होती है, सारे लेवल में यूज़ होती है। मीडियन मिनिमम मैक्सिमम रेंज केवल नॉमिनल को छोड़ के बाकी के तीन में। और इसी तरीके से ये मीन वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन शुरुआत के दो छोड़ के इंटरवल और रेशियो में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन, लड़के और लड़कियों में गणित की उपलब्धि में अंतर की जांच के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण प्रयुक्त किया जा सकता है? यानी कि मैथमेटिक्स का अचीवमेंट का जो टेस्ट है उसका टेस्ट लेना है, की जांच करना है लड़के और लड़कियों में किसकी गणित की उपलब्धि अच्छी है, उसके लिए हम कौन सा टेस्ट यूज़ कर सकते हैं? सहसंबंधात्मक परीक्षण पहला ऑप्शन है ए, यानी कि कोरिलेशनल टेस्ट, या फिर टी टेस्ट, या फिर काई स्क्वायर टेस्ट, या फिर वेरिएंस एनालिसिस या एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ऑप्शन नंबर बी जो टी टेस्ट है उसको हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे, क्योंकि टी टेस्ट होता किस लिए है? बेसिकली टी टेस्ट एक पैरामीट्रिक टेस्ट है, टी टेस्ट एक पैरामीट्रिक टेस्ट है और इसमें जो है कि दो या दो से दो कम से कम दो ग्रुपों के बीच में हम लोग रिलेशनशिप फाइंड करने के लिए या फाइंडिंग्स फाइंड करने के लिए यहाँ पर हम लोग परीक्षण जांचने के लिए दो ग्रुपों के लिए यूज़ करते हैं इसको टी टेस्ट। अब टी टेस्ट की अगर हम फार्मूले की बात करें और बेसिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जैसे देखिए क्या है T test. Students T test in statistics, a method of test, testing hypothesis about the mean of small samples drawn from normally distributed population when the population standard deviation is unknown. यानी कि जो सैंपल्स हैं उनके बीच जो एनपीसी बेस्ड सैंपल्स हैं, यानी जो नॉर्मल जो सैंपल्स नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं उनके बीच हम लोग हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए या सैंपल्स को जांचने के लिए स्टूडेंट टी टेस्ट को यूज़ करते हैं। टी टेस्ट को ही स्टूडेंट टी टेस्ट कहा जाता है और इसे डेवलप किसने किया था? 1908 में विलियम सिली गॉसेट ने डेवलप किया था, जो कि an Englishman publishing under the pseudonym Student develop the T test and T distribution test भी इसे कहते हैं। यानी कि विलियम गॉसेट, ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है कि ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन आगे आने वाले पेपर में कि टी टेस्ट किसने दिया था और इसका फार्मूला क्या होता है। तो फार्मूले की बात करें तो टी टेस्ट का जो फार्मूला होता है T equal to X bar minus mu, यहाँ एक्स यहाँ पर जो है आपका रॉ स्कोर है और म्यू आपका मीन है, ठीक है। यानी मीन म्यू की बात करें तो आपका एक्स माइनस एक्स बार कह सकते हैं। तो T equal to X bar minus mu upon S upon under root of N, ठीक। एस यहाँ पे क्या है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन है। तो अगर इसका सेकंड फॉर्म क्या है, T equal to X one minus X two upon under root of S one square upon N one square plus S two square upon N two, ठीक है। तो ये इसका फार्मूला है टी टेस्ट का, ये भी डायरेक्ट पूछा जा सकता है आप लोगों से, तो इसको भी याद कर लीजिएगा। या हो सकता है डायरेक्ट न्यूमेरिकल इस पर पूछ लिया जाए, मीन दिया हो, रॉ स्कोर दिया हो, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हो, सैम्पल्स दिया हो, तो डायरेक्ट टी टेस्ट की वैल्यू भी पूछा जा सकता है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, तत्व मीमांसा का क्या अर्थ है? तत्व मीमांसा, अब अभी हमने देखिए इससे जस्ट पहले क्वेश्चन पूछा गया था ज्ञान मीमांसा एपिस्टेमोलॉजी क्या है। अब यहाँ पूछा गया है तत्व मीमांसा या मेटाफिजिक्स जिसको हम लोग कहते हैं, व्हाट इज़ मेटाफिजिक्स, यानी मेटाफिजिक्स के द्वारा हम किसका अध्ययन करते हैं। तो ये भौतिकी की एक शाखा है, ऑप्शन ए है, बी है धातुओं की भौतिकी है, यानी भौतिकी यानी is a branch of physics, या फिर धातुओं की भौतिकी यानी कि मेटल्स ऑफ फिजिक्स, या अंतिम यथार्थ की प्रकृति जानने का प्रयास यानी ultimate reality, what is the nature of ultimate reality, और ऑप्शन डी है मौसम की भौतिकी, वेदर्स फिजिक्स। तो यहाँ पर जो मेटाफिजिक्स है, तत्व मीमांसा, इसकी मैं बात करूँ तो ये प्रिंसिपल ऑफ रियलिटी है, वास्तविकता या सत्य की खोज करता है। तत्व मीमांसा क्या है? वास्तविकता या सत्य की खोज करता है। अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी अंतिम यथार्थ की प्रकृति जानने का प्रयास करता है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। ये होता क्या है, तत्व मीमांसा को हम लोग अंग्रेजी में क्या कहते हैं, मेटाफिजिक्स कहते हैं। इसका अर्थ होता है बियॉन्ड द नेचर, यानी प्रकृति से परे जाकर, बियॉन्ड द नेचर, प्रकृति से परे जाकर, तत्व मीमांसा में प्रकृति से परे जाकर चीज़ों के अस्तित्व के बारे में क्या किया जाता है, अन्वेषण किया जाता है, एक्सप्लोर किया जाता है। ठीक है, तो अगर हम बात करें फिलोसफी में तीन ब्रांचेस हैं, मेटाफिजिक्स, एपिस्टेमोलॉजी, एक्सियोलॉजी। तो मेटाफिजिक्स अभी जो क्वेश्चन आपका पूछा गया है तत्व मीमांसा का अर्थ है क्या है, तो तत्व मीमांसा का मतलब क्या है, it is a branch of reality या स्टडी ऑफ रियलिटी, वास्तविकता की खोज करना, एक्सप्लोर करना। एपिस्टेमोलॉजी क्या है, साइंस ऑफ नॉलेज, यानी कि मेटाफिजिक्स क्या है, साइंस ऑफ रियलिटी, एपिस्टेमोलॉजी क्या है, साइंस ऑफ नॉलेज, डिडक्टिव और इंडक्टिव मेथड, और एक्सियोलॉजी क्या है, साइंस ऑफ वैल्यू, यानी एथिक्स, मोरल वैल्यूज और एस्थेटिक ब्यूटी, इन दोनों की खोज या चर्चा या अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन, माफ़ कीजिएगा, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, निम्न में से विचलनशीलता की माप के रूप में कौन सही नहीं है, यानी कि मेजरमेंट ऑफ वेरिएबिलिटी की जो माप है वो हम किसके द्वारा नहीं करते हैं, इसमें ये पूछा है। ऑप्शन ए है चतुर्थांश विचलन यानी क्वार्टाइल डेविएशन, जिसे हम क्यूडी भी बोलते हैं। ऑप्शन बी है रेंज यानी परास। ऑप्शन सी है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन मानक विचलन। ऑप्शन डी है sample selection error, S S E, sample selection error. तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है, क्योंकि क्वेश्चन में ये पूछा गया है विचलनशीलता की माप के रूप में कौन सही नहीं है, तो न्यायादर्श चयन त्रुटि सही नहीं है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। अब क्यों सही नहीं है ये देख लेते हैं। तो जो ऑप्शन अगर हम बात करें हाँ माफ़ कीजिएगा, हाँ अब अगर हम बात करें सैम, जो चतुर्थांक विचलन है, मानक विचलन है, परास है, ये सारी जो है विचलनशीलता की माप की जाती है इससे। तो अब अगला क्वेश्चन है आपका, प्रकृतिवाद ने किस शिक्षण पद्धति को जन्म दिया? प्रकृतिवाद ने, ठीक है। अब प्रकृतिवाद की बात करें तो ऑप्शन ए है आपका खोज विधि, ऑप्शन बी है आपका खेल विधि, ऑप्शन सी है आपका वैज्ञानिक विधि और नेक्स्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी है आपका प्रोजेक्ट विधि, ठीक है। तो अब प्रकृतिवाद का देखिए क्या है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हुआ खेल विधि। अब प्रकृतिवाद और शिक्षण विधियों में अगर हम बात करें, प्रकृतिवाद किसकी बात करता है? लर्निंग बाय डूइंग की बात करता है। अधिक ज़्यादातर शिक्षा के क्षेत्र में इसे लाने का श्रेय रूसो को जाता है। इसका इससे पहले भी इसमें क्वेश्चन पूछा गया था, स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है। जीन्स जैक्स रूसो को जाता है प्रकृतिवाद को शिक्षा शिक्षा को शिक्षा में लाने का। और इसमें पूछा गया है कि प्रकृतिवाद ने किस शिक्षण पद्धति को जन्म दिया। तो प्रकृतिवाद रूसो क्या कहते हैं कि बालक को प्रकृति के गोद में छोड़ देना चाहिए, प्रकृति उसे जैसा बनाना चाहेगी वैसा बना देगी। बालक पैदा होने के बाद समाज के संपर्क में आते ही दूषित हो जाता है, जब वो पैदा होता है तो शुद्ध होता है, प्रकृति उसे शुद्ध भेजती है। तो प्रकृतिवाद किस चीज़ की बात करता है? प्रकृतिवाद कहता है कि बालक जो है लर्निंग बाय डूइंग करके सीखता है, बालक जो है लर्निंग थ्रू एक्सपीरियंसेस, एक्सपीरियंस के द्वारा सीखता है, बालक जो है लर्निंग थ्रू एक्सपीरियंस के बाद लर्निंग थ्रू प्ले, बालक जो है खेल के द्वारा सीखता है। और इन्होंने जो विधि बताई, कई विधियों का प्रकृतिवाद में जन्म हुआ, जिसमें से खेल विधि भी एक है। उसके साथ ही साथ अगर हम बात करें कौन-कौन सी विधियाँ आई प्रकृतिवाद में, तो मॉन्टेसरी विधि, मॉन्टेसरी मेथड भी प्रकृतिवाद की देन है, डाल्टन मेथड भी प्रकृतिवाद की देन है, प्लेवे मेथड भी प्रकृतिवाद की देन है, ह्यूरिस्टिक मेथड भी प्रकृतिवाद की देन है, ऑब्जर्वेशन मेथड भी प्रकृतिवाद की देन है, और साथ ही साथ प्रत्यक्ष विधि भी, डायरेक्ट मेथड भी प्रकृतिवाद की देन है, ठीक है। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। और अगर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो प्रोजेक्ट मेथड जो है किसके द्वारा दिया गया है? किलपैट्रिक मेथड के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय दर्शन की परंपराओं में दो मूलभूत विभाजन है। ऑप्शन ए है वेदांत और बौद्ध, बी है अद्वैत तथा द्वैत यानी ड्यूअलिज्म और नॉन ड्यूअलिज्म, आस्तिक और नास्तिक, ठीक है, और डी है कट्टरवादी। तो भारतीय दर्शन को मेनली मुख्य रूप से मोटा मोटा बात करें तो दो भागों में बांटा गया है, जिसको हम लोग कहते हैं आस्तिक और नास्तिक। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अब आस्तिक कौन है? आस्तिक वे हैं जो वेदों को मानते हैं, उन्हें हम लोगों ने आस्तिक कह दिया, जो वेदों में विश्वास रखते हैं। नास्तिक कौन है? जो वेदों को नहीं मानते हैं, वेद दर्शन को नहीं मानते हैं, उन्हें हम लोगों ने क्या कह दिया कि ये नास्तिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर यह है, हम्म, भारतीय दर्शन में सर्वाधिक वैरागी मत है। वैरागी का मतलब जिसमें ढोंग पाखंड ये सारी चीज़ें नहीं हैं और काफ़ी अंधविश्वास नहीं है, आध्यात्म स्पिरिचुअलिज्म की ज़्यादा बात नहीं की गई। तो ऑप्शन ए है बौद्ध, बी है जैन, सी है वेदांत, डी है सांख्य। तो देखिए इसका जो सही आंसर है, सर्वाधिक वैरागी की बात हो रही है, सर्वाधिक हार्ड, सर्वाधिक कट्टर जो धर्म माना जाता है, मतलब जिसमें हार्ड डिसिप्लिन्स हैं, वो जैन धर्म को माना जाता है। जो जैन धर्म है वो आपका सर्वाधिक वैरागी मत है। जैन दर्शन का ऑप्शन नंबर बीस का जो है सही आंसर है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात कर लेते हैं तो यहाँ मैंने जो है बुद्धिज़्म, हिंदुइज्म और जैनिज़्म दोनों तीनों को जो है इस तरीके से लिस्ट इसकी रखी है। बुद्धिज़्म में कौन है? गौतम बुद्ध हैं, ठीक है। अब बात करें बिलीव्स, तो ये बिलीव्स हैं। बुद्धिज़्म किस पे बिलीव करता है? फोर नोबल ट्रूथ है, डिज़ायर्स हैं, एट फोल्ड पाथ है, काम है, रीइंकार्नेशन है, गॉड्स स्टेटिस्टिक्स एंड स्क्रिप्चर्स। अब इसकी हम बात करें तो ये कास्ट सिस्टम, जो हिंदुइज्म है कास्ट सिस्टम है, मोक्ष की बात करता है, ब्राह्मण है, स्क्रिप्चर्स है, योगा है, रिकारनेशन है। और जैनिज़्म की बात करें तो यहाँ पे टॉलरेंस, कर्म, नेचर, स्क्रिप्चर, सोल, ये सारी चीज़ें इंक्लूडिंग है। तो जैन जो है हार्ड है दोनों से, काफ़ी इसमें नियम कायदे कानून हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से विचलनशीलता का अत्यंत विश्वसनीय माप कौन सा है? तो देखिए रेंज, रेंज क्या होता है? Higher, higher limit minus lower limit, L L. चतुर्थांश विचलन क्वार्टाइल डेविएशन, ऑप्शन सी है माध्य विचलन एवरेज, और ऑप्शन डी है स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन देखिए यहाँ पे पूछा है अत्यंत विश्वसनीय माप कौन सा है, यानी जो एक्यूरेट रिजल्ट देता है स्टैंडर्ड डेविएशन जो है आपका ऑप्शन नंबर डी वो सही आंसर है, वो एक्यूरेट रिजल्ट देता है। मानक विचलन क्या होता है? सभी प्राप्तांकों के ऊपर आधारित होता है। मानक विचलन क्या होता है? सभी प्राप्तांकों के ऊपर आधारित होता है, जिसके कारण यह सर्वाधिक स्थायी तथा विश्वसनीय सूचना प्रदान करता है। अपने स्थायित्व तथा विश्वसनीयता के कारण मानक विचलन सबसे अधिक प्रयोग में आने वाला विश्व विचलनशीलता गुणांक है, यानी कि मानक विचलन सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब अगर हम इसके फार्मूले की बात करें तो मानक विचलन का जो फार्मूला है स्टैंडर्ड डिविएशन का, सिग्मा या S D equal to summation of X I minus mu का होल ऑफ स्क्वायर। यहाँ पर अगर हम इसको ऐसे लिखें तो एक्स जो है रॉ स्कोर है आपका और एक्स बार जो है मीन है, तो यहाँ पर यही है एक्स आई माइनस मी यानी रॉ स्कोर माइनस मीन का whole of square divide by N. तो यहाँ पे देखिए दे रखा है population of standard deviation sigma है, एन क्या है the size of the population, X I क्या है each value from the population और म्यू क्या है द पॉपुलेशन मीन। तो ये है स्टैंडर्ड डेविएशन का फार्मूला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आपकी स्क्रीन पर, एक अध्यापक ने विद्यार्थियों के डैश का मापन करने के लिए टीएटी का प्रशासन किया। अब टीएटी किस चीज़ के लिए बेसिकली यूज़ होता है यहाँ पर ये पूछा गया है, ठीक है। यानी कि टीएटी का फुल फॉर्म क्या है, थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट। अगर हम टीएटी की बात करें तो ये किसके लिए होता है, उपलब्धि के लिए है, जागरूकता के लिए है, व्यक्तित्व के लिए या डी अभिवृत्ति के लिए। यानी अचीवमेंट टेस्ट है या अवेयरनेस टेस्ट है या एटीट्यूड टेस्ट है या पर्सनैलिटी टेस्ट है। तो जो टीएटी है वो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। ये एक एप्टीट्यूड टेस्ट है, माफ़ कीजिएगा, माफ़ कीजिएगा एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं, ये एक पर्सनैलिटी टेस्ट है, ठीक है। टीएटी थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, इसका फुल फॉर्म है थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट। ये एक प्रोजेक्टिव टेस्ट है और उसमें भी जो है आपका पर्सनैलिटी के लिए यूज़ होता है और इसे जो है मॉर्गन एवं मुरे ने दिया था। इसके बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन की हम बात करें तो टीएटी को किसने दिया था, टीएटी को सबसे पहले बनाया तो मुर्रे ने था, मुर्रे 1935 में, लेकिन उसके बाद इसको थोड़ा सा और अपडेट किया गया और इन दोनों ने मिलकर 1938 में इसको फाइनलाइज किया। इसलिए अगर पूछा जाता है टीएटी को डिफाइन किसने किया तो अगर मर्रे ऑप्शन में है, मॉर्गन ने, तो सबसे पहले मर्रे लगाइए, और अगर दोनों है तो दोनों लगाइए, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, ये पर्सनैलिटी टेस्ट है और ये कंस्ट्रक्शन टेस्ट के अंतर्गत आता है। इसमें टोटल जो है आपका 31 कार्ड होते हैं, टोटल 31 कार्ड होते हैं, जिसमें से 30 कार्ड जो होते हैं आपके उस पर चित्र बने होते हैं, फिगर बने होते हैं 30 कार्ड पे, और एक कार्ड जो होता है ब्लैंक होता है, सादा होता है। अब मान लीजिए किसी का टेस्ट करना है तो प्रत्येक व्यक्ति को केवल 20 कार्ड दिए जाते हैं, 20 में से 19 में चित्र बने होते हैं, एक कार्ड ब्लैंक होता है। और इसको दो सेशन में इस टेस्ट को अप्लाई किया जाता है। पहले 10 कार्ड दिए जाते हैं, बाद में 10 कार्ड दिए जाते हैं। उसके बाद कार्ड देने के बाद जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनसे कहा जाता है कि अब आप इसको जो है आप इसके आधार पे कहानी लिखिए, चित्रों के आधार पर कहानी लिखिए। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा, व्यक्तित्व परीक्षण है टीएटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्रिम संगठन की अवधारणा यानी कि advance organiser organiser model AOM किसने दिया था? ऑप्शन ए है ब्रूनर ने, बी है आसुबेल, सी एरिक्सन, डी कोलबर्ग ने। तो इसका जो ऑप्शन बी है डेविड आसुबेल ने जो है एडवांस ऑर्गेनाइजर मॉडल दिया था। और ये कब दिया था इसको हम लोग देख लेते हैं, इसके बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए क्या है, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, the advance organizer model was propounded by David Ausubel in 1963। 1963 में थ्री में डेविड आसुबेल ने दिया था। This model is based on the theory of meaningful verbal learning. एक देखिए बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्बल लर्निंग पर बेस्ड या एडवांस ऑर्गेनाइजर जो मॉडल है वो किस लर्निंग पर बेस्ड है, तो वर्बल लर्निंग पर बेस्ड है। इसमें होता क्या है, his theory of meaningful verbal learning deals with three concern. इसमें तीन चीज़ें इन्होंने बताई।
How knowledge is organised यानी करिकुलम कंटेंट, कैसे नॉलेज ऑर्गेनाइज करता है बच्चा। सेकंड है how the mind works to process new information, यानी न्यू इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करने के लिए माइंड कैसे वर्क करता है, यानी लर्निंग की बात की गई है। और ऑप्शन सी है how teachers can apply these ideas about curriculum and learning when they present new material to students, यानी इंस्ट्रक्शन की बात की गई है कि टीचर कैसे इंस्ट्रक्ट करते हैं स्टूडेंट्स को। तो एडवांस ऑर्गेनाइजर मॉडल जो है बहुत ही फेमस मॉडल है, किसका, डेविड आसुबेल का। साथ ही साथ अगर हम बात करें इसमें ब्रूनर का, आसुबेल का, कोलबर्ग, एरिक्सन का, एरिक्सन की theory psycho psycho social theory है, कोलबर्ग की जो है आपकी नैतिक मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी है, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका मैस्लो के आवश्यकता अधिगम में सही क्रम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेल मैस्लो की जो थ्योरी है वो भी बहुत ही बार पूछी जाती है और इसका जो अनुक्रम है इसको हम लोग हायरार्किकल थ्योरी भी कहते हैं। मैस्लो की मैस्लो की जो हायरार्किकल थ्योरी है या ह्यूमनिस्टिक थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी ये भी कहा जाता है। इसका जो सही आंसर है पहले मैं वो आपको बता देना चाहता हूँ। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। मैस्लो की आवश्यकता अधिगम में सही अनुक्रम है, सबसे पहले फिजियोलॉजिकल नीड्स, फिर सेफ्टी, फिर प्रेम प्रतिष्ठा। अगर हम बात करें इसको डिटेल में तो ये आपके सामने पूरी मैस्लो की पांचों स्टेजेस हैं। सबसे पहले फिजियोलॉजिकल नीड्स आती है जिसमें ब्रीदिंग है, food, water, sex, sleep, homeostasis और एक्सक्रीशन है। सेकंड लेवल पे है आपका सेफ्टी नीड्स, जैसे security of body, of employment, of resources, morality, family, ये सारी चीज़ें। फिर थर्ड स्टेज पे आता है love, belonging, friendship, family. Fourth stage है esteem, self esteem, confidence, achievement, respect. Fifth है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ जो नीचे की दो नीड्स हैं उसे लोअर लेवल की नीड्स कहते हैं और ऊपर की तीन जो है हायर लेवल की नीड्स हैं। तो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जो है इनकी अपर लेवल की नीड है, जिसे मैस्लो बहुत ही इंपॉर्टेंट मानते हैं। और ये जो फिगर है ये ऐसे बॉटम टू अप अप्रोच है। तो आज हम लोगों ने सारे क्वेश्चंस लगभग डिस्कस कर लिए हैं क्वेश्चन पेपर के। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई कन्फ्यूज़न है, कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट के द्वारा जरूर पूछ सकते हैं। साथ ही साथ ये आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि जब आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर सारी प्लेलिस्ट के पड़ी हुई हैं, जैसे GIC lecture previous year question paper है, UP GIC lecture post PGT optional subject की पड़े हुए हैं, न्यू जॉब्स की प्लेलिस्ट अलग है, पीएचडी एडमिशन की प्लेलिस्ट अलग है, साथ ही साथ UGC NET paper first की प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, psychology NET psychology NET education की प्लेलिस्ट है, पीजीटी की प्लेलिस्ट पड़ी हुई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें UGC NET के आंसर कीज़ भी पड़े हुए हैं, तो यहाँ से जाकर आप आसानी से एक्सेस कर सकते हैं और एक बार जाकर ज़रूर विजिट करिए। अच्छे अच्छे कंटेंट पड़े हुए हैं, क्योंकि आपका UGC NET का भी पेपर आ रहा है तो तैयारी करने का जो है कि पूरा समय आ गया है। आशा करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।